बिहार राज्य विधिक सेवा प्राधिकार। दोस्तों, bihar state legal service authority की तरफ से कुछ दिन पहले कुछ एडवर्टाइजमेंट निकाले गए थे। उस एडवर्टाइजमेंट में आदेशपाल और अनुसेवक के रिगार्डिंग वैकेंसी निकाली गई थी, जिसके बारे में मैंने एक वीडियो के माध्यम से आपको सारा अपडेट भी किया था। उस वीडियो को खासकर आप लोग देख सकते हैं, वीडियो के अंत में एंड स्क्रीन पे दे रखा है और उसका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। उस वीडियो को बहुत ही ध्यान से देख लीजिएगा। दो वीडियो बनाए थे मैंने, दोनों ही के बारे में, उनके इस वैकेंसी के बारे में अपडेट दिया था। बहुत सारे छात्रों का विश्वास होता है इस चैनल पे कि भैया जो भी वैकेंसी बताते हैं जेन्युइन बताते हैं, और यहाँ पे जेन्युइन वैकेंसी आई भी हुई थी, लेकिन इस वैकेंसी को पोस्टपोन्ड कर दिया गया है। आपको मैं बताना चाहूँगा कि अगर आप सरकार जो भी है, सरकार यहाँ पे कोई वैकेंसी निकालते हैं और उसके बारे में सारा आवेदन भी लेते हैं छात्रों से, लेकिन उस वैकेंसी को पूरा नहीं अगर कर पाते हैं तो तत्काल उनके पैसे लौटा दीजिए, क्योंकि कौन सा छात्र कितनी मुश्किल से आपको ये फीस सबमिट करता है ये आप लोगों को नहीं पता है। क्योंकि आपको बताया था मैंने कि इसके बारे में सारा डिटेल आपसे, अ, डीडी मांगा गया था, आपको बैंक जाना पड़ा, आपसे फॉर्म भरवाया गया, आपका चालान काट के लोग बहुत लोगों ने भेजा, मतलब तो ये सारे पैसे उन गरीब छात्रों के लग रहे हैं। और अब यहाँ पे एक अपडेट आई है, एक नोटिस भेजा गया है। देखिए, मैं आपको इसकी Official website पे हूँ अभी, bihar state legal service authority के, और यहाँ से वो सारे अपडेट आपको देख सकते हैं नोटिस वाले सेक्शन में। दोस्तों, मैं आपको होम पे ले जाना चाहूँगा सबसे पहले तो, और यहाँ पे एक नोटिस का अपडेट चल रहा है और इस नोटिस में ये जो अपडेट दिया गया पहला वाला ही है, इसको क्लिक करके मैं आपके लिए download करता हूँ। दोस्तों, ये download कर चुका हूँ एक्चुअली ऑलरेडी पहले, फिर भी मैं इसको download कर लेता हूँ आपके लिए, यहाँ पे दिखलाना चाहता हूँ। ये नोटिस में कहा गया है, देखिए इस नोटिस में क्या कहा गया है कि this is bring to notice all the aspirant who have applied for the appointment of the peon in the purpose of the advertisement संख्या 3 एंड द 4। जी हाँ, जो कि ऑर्डरली, जो कि कॉन्ट्रैक्ट बेसिस जॉब निकाला गया था इस पोस्ट के लिए और इस पोस्ट के लिए। जी हाँ, इसको यहाँ पर बिहार सरकार की जो अथॉरिटी, ये जो कंपनी है, मतलब जो भी एक संस्था है जहाँ से इसके Recruitment होने वाले में कोविड की प्रक्रियाएं चल रही हैं, केसेस बढ़ रहे हैं, वैकेंसी निकालकर इनसे आपने Fees तो ले लिया। जी हाँ, मैं आपको दिखलाऊंगा सारा डिटेल, इसका जो फॉर्म भरने का जो अपडेट आया था वो भी दिखलाऊंगा। लेकिन आपने क्या किया, यहाँ पे Fees ले लिया इन लोगों से, तो Fees लौटाइए ना। जो अगर आप लोगों को Fees दिया गया है तो Fees लौटाइए। आप जब एग्जाम लेंगे तब आप Fees लीजिएगा। उन सभी छात्रों का क्या जो गरीब छात्र हैं, मैंने पिछली बार भी बोला था ये बात कि 200 रुपये, 400 रुपये, ये सारी चीज़ें जो होती हैं किसी एक गरीब छात्र के लिए बहुत बड़ी चीज़ होती है। लेकिन आप लोग उन लोगों से पैसे लेके रख ले रहे हैं और एग्ज़ाम स्थगित। अब ये एग्ज़ाम होगा नहीं होगा इसका तो मालिक नहीं है कोई, लेकिन जब भी एग्ज़ाम होगा तब भी आप एग्ज़ाम के Fees लीजिएगा, फिर उस समय आप लिंक एक्टिवेट कीजिएगा ही कीजिएगा। तो इतने सारे पैसे लेकर फंड में जमा कर लिए, अब इस पैसे का आप लोगों को करना क्या है ये जवाब दीजिए, क्योंकि ये सवाल तो पूछेगा बिहार पूरा और बिहार के छात्र भी जरूर पूछेंगे। और अगर आप लोग जो छात्र हैं इसके लिए आवाज़ उठाना चाहते हैं तो प्लीज़ वीडियो को शेयर कीजिएगा, क्योंकि देखिए गलत तो गलत है, गलत है तो यार पैसा लौटाइए, नहीं तो पाप तो लगेगा। जी हाँ, यहाँ पे वो छात्र जो कि यहाँ पे आवेदन किए थे, देखिए मैं आपको सारा डिटेल दिखला देता हूँ यहाँ पे। और ये एडवर्टाइजमेंट में यही कहा गया इस नोटिस में कि ड्यू टू कोविड नाइन्टीन यहाँ पे जो भी सक्सेसिव लॉकडाउन चल रहे हैं, जिसको देखते हुए सात महीने लग चुके हैं और यहाँ पे इसमें कोई भी अभी तक कमी नहीं आ रही है, जिसके चलते यहाँ पे इस वैकेंसी को फिलहाल अभी स्थगित किया जाता है नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर तक के लिए। यानी कि इस साल तो ये वैकेंसी नहीं होने वाली है। अब ये वैकेंसी आएगी भी तो मार्च के बाद, ये आप ध्यान लीजिए, क्योंकि नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर कह दिया गया है, तो अगले साल अब ये वैकेंसी होगी। लेकिन जितने छात्रों ने आवेदन कर दिया था उनका पैसा लौटाने का बात कीजिए अब आप लोग यहाँ पे, तब चलेगा बात, नहीं तो ये बातें उठेगी और छात्र आंदोलन फिर करेंगे, क्योंकि हमारा राज्य बिहार यहाँ पे सिर्फ एक ही वो वैकेंसी नहीं, ये सभी वैकेंसीज को यहाँ पे डिफर किया गया है। जी हाँ, जो कि चेयरमैन का यहाँ पे एक एड मेंबर जो परमानेंट लोक अदालत का होने वाला था इंटरव्यू, उसको भी स्थगित कर दिया गया है। और भी जितने नोटिफिकेशन है जिनको डिफर दिखा गया है, तो आप देख सकते हैं जाकर यहाँ पे कि इनको फिलहाल स्थगित किया गया है नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर तक के लिए। दोस्तों मैं आपको एक चीज़ पहले दिखला देना चाहता हूँ, इसके रिक्रूटमेंट को लेकर जो प्रोसेस मैंने आपको बताया था। जी हाँ, यहाँ पे आप जाएंगे इन इंपॉर्टेंट लिंक्स पे और यहाँ पे रिक्रूटमेंट का वैकेंसीज का एक लिंक है और यहाँ पे आइएगा, ये देखिए ये जो वैकेंसी निकाली गई थी प्यून वाली, इसको मैं आपको ओपन करता हूँ पहले और इसको दिखलाता हूँ। जो छात्र इसके लिए आवेदन किए थे, मुझे बार बार फ़ोन करके पूछे भी थे, बहुत सारे छात्रों ने इसका फॉर्म भरवाया गया था, जिसकी न्यूनतम आपको 18 से 40 साल तक योग्यता थी कि छात्र आवेदन कर सकते हैं। अठारह हज़ार की सैलरी की बातें की गई थी। छः रिक्तियाँ यहाँ पे निकाली गई थी अनुसेवक की, और यहाँ पे दोस्तों एक और वैकेंसी थी जिसकी निकाली गई थी करीब टोटल मिला के 25 वैकेंसी थी। इसके बारे में पेपर में भी न्यूज़ कटिंग आया हुआ था, इसके बारे में अपडेट हमने आपको चैनल से दिया भी था। और ये वो फॉर्म था जिसको आपको फॉर्म भर के चालान देना था, उनको फीस सबमिट करना था दोस्तों। ठीक है, फीस सबमिट करने के लिए मैं आपको दिखला देना चाहता हूँ यहाँ पे, यहाँ देखिए, यहाँ पे जो जनरल और ओबीसी कैंडिडेट हैं उनसे दो सौ रुपये, और जो ओबीसी के अलावा जो अत्यंत पिछड़ा में महिलाएं हैं या फिर एससी एसटी वाले छात्र हैं उनसे सौ रुपये चार्ज लिए जा रहे थे। तो ये इतने सारे लोगों ने आवेदन जितने भी छात्रों ने यहाँ पे किए होंगे, उन सभी छात्रों का यही कहना है कि आखिर मेरे पैसे कब तक देंगे, अगले फाइनेंशियल ईयर तक हमारा पैसा उनके पास जमा रहेगा के लिए। तो आवाज़ तो सबको उठाना पड़ेगा, जो भी छात्र इस वीडियो को देख रहे हैं शेयर तो करना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप बिहार की जी हाँ ऐसी हालात से उभरना चाहते हैं तो शेयर करना पड़ेगा। ऐसी नौकरियों को पैसा लेकर स्थगित किया जा रहा है। बहुत सारी वैकेंसीज है जो कि पैसा जमा करवा लिया गया है सरकार के द्वारा और उसका एग्जाम लेने की कोई बातें नहीं की जा रही है, जिसमें कि मैं अगर गिनवाना बैठूंगा तो शायद दस से भी ज़्यादा ऐसी वैकेंसी है जो कि रुकी पड़ी हुई है बिहार की, और कोई भी उसका नोटिफिकेशन अपडेट नहीं दिया जा रहा कि कब उसका एग्जाम होगा। दोस्तों दोस्तों, जो छात्र यहाँ पे चार दो हज़ार बीस वाला भी एडवर्टाइजमेंट देख रहे हैं तो उनको बता दें कि यहाँ पे टोटल वैकेंसीज के लिए फॉर्म निकाले गए थे और यहाँ भी उनसे दो सौ रुपये और सौ रुपये चार्ज किए गए थे कैटेगरी वाइज। दोस्तों, यहाँ पे अगर टोटल वैकेंसी आदेशपाल की बात कर लें तो उन्नीस थी, तो कुल मिला के ये टोटल पच्चीस वैकेंसी थी जिसमें कि सैकड़ों अभ्यर्थियों ने, जी हाँ सैकड़ों से भी ज़्यादा, हज़ार कह सकते हैं, जो कि आंकड़ा यहाँ पे बताया जा रहा है। जितने मुझे कॉल आ रहे थे, बता रहा था मैं सभी को, तो मुझे लगता है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों ने इस फॉर्म को भरा होगा। और खैर सैकड़ों हो या हज़ारों या एक छात्र क्यों ना हो, उसका पैसा लेकर रखने का हक सरकार को नहीं है। अगर है तो ये इसका एग्ज़ाम अगर आप नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर में लेने वाले हैं तो इस साल पैसा लौटा दीजिए, क्योंकि देखिए गरीबी तो हर के घर में है, हमारे बिहार में ही है। तो ये एक रिक्वेस्ट है आप लोगों से कि ऐसा ना करें, एग्ज़ाम है तो ही लीजिए, नहीं तो पैसे लेकर आप लोग भी चुपचाप ना बैठें। ये छोटा सा वीडियो मैंने आपको बनाया है, इसके लिए अगर कोई गलती हुई है तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। लेकिन एक छोटी सी रिक्वेस्ट और करना चाहूँगा कि अगर आप ऐसे ही पल पल की अपडेट चाहते हैं तो आप हमारा चैनल सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, बेल आइकन दबा के, ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से जा सके। दोस्तों, एक वीडियो मैंने अभी थोड़ी देर पहले बनाया है, इस वीडियो को अगर नहीं देखा है तो देखिए। बिहार में शिक्षकों को लेकर कहीं सौगात मिली है तो कहीं औकात दिखाई गई है। ये तीस हज़ार की शिक्षकों की बहाली की प्रक्रियाएं रोक दी गई है। जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो को खासकर जरूर देखिएगा, सारी चीज़ें समझ में आएंगी। और आप हमारा टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हैं दोस्तों। जी हाँ, लिंक मैंने दे रखा है चैनल के अबाउट वाले सेक्शन में। जाएंगे आप यहाँ पे और अबाउट पे क्लिक करेंगे, और जैसे यहाँ पे अबाउट पे क्लिक करेंगे आप नीचे आएंगे, ये सारे लिंक्स आपको दिख रहे हैं जहाँ से आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। जी हाँ, तो आज के लिए इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा और पैसे यानी कि जो हमारी Fees लिए हैं वो प्लीज़ लौटा दीजिए, अन्यथा पाप तो लगेगा। धन्यवाद।